नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका GuruKSB YouTube channel पर। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो बने रहिए GuruKSB YouTube channel के साथ। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वागत है आपका उत्तराखंड की हसीन वादियों में और ये दृश्य है ग्राम पंचायत जोगाड़ी से लेकर उधर सुनखरी बजड़ी टॉप वाला दृश्य यहाँ पर। और ये इसमें ग्राम पंचायत ब्यासी में पानी की किल्लत, वहाँ की महिलाएँ ग्राम पंचायत सीम से पानी ले जाने के लिए व्यूवर्स हैं। पानी की किल्लत अभी से इस बार गर्मी का प्रकोप अभी से दिखने लग गया है, जबकि अभी मार्च का महीना समाप्ति की ओर, और अगर ऐसी हालत रही तो मई जून में तो बहुत आफत आएगी यहाँ पर पानी की किल्लत। और ये ब्यासी धार यहाँ पर बन रहा है अंबेडकर पार्क उस ओर, और यहाँ से मल्लाकोट से लेकर नीचे रतौड़ा तक का दृश्य काफ़ी शानदार व्यू यहाँ से देखने को मिलता है। देखिए मल्लाकोट की पूरी सार गेहूँ लहलहाते हुए इस समय सार में, और हम इधर इस कोने में जो ये टॉप है यहाँ पर अंबेडकर पार्क बनता हो बन रहा है, जिसका कार्य प्रगति पर है। और ये नीचे माता घटनाड़ नदी। उसके बाद हम आगे निकले और यहाँ पर आजकल बिछने ये जो ऊपर दरमाणी तोक है, यहाँ से एक रोड निकल रही है मल्ला डोबा की ओर, और यहाँ से जो व्यू दिखता है वो नीचे अल्मोड़ा हाईवे से लेकर डीना पोखरी, कालिका मोड़, जोली खेत, पीपल चौड़ आदि गांव यहाँ से दिखते हैं। और ये सड़क कट रही है आजकल नई मल्ला डोबा की ओर, और उसी के ठीक ऊपर जो गांव है दड़माणी, ग्राम पंचायत सिल्टुना का तोक, और ये जोली के नीचे बिछने बिछने में भी सारी लहराती हुई, और अल्मोड़ा हाईवे का शानदार यहाँ से दृश्य दिखता है। ये इस जगह से रोड कट गई है, इस समय मल्ला डोबा की ओर रोड कट रही है, तो कुछ ही समय में ये रोड बनकर तैयार हो जाएगी, जिससे वहाँ के स्थानीय निवासियों को सुविधा हो जाएगी, बोझा ढोने आदि में थोड़ी राहत मिलेगी। और ये ग्राम पंचायत सीम की मलसार में भी गेहूं की फसल लहलाते हुए, और यहाँ से जो व्यू दिखता है उधर जोगाड़ी, धौड़ा, बमटाना, और ये हैप्पी चिल्ड्रंस लाइब्रेरी का भी यहाँ से व्यू नजर आता है। और साथ में ही ग्राम पंचायत सीम का टॉप व्यू मलसार की ओर से, और यहीं से दिखता है सुंखली से लेकर मल्लाकोट तक की सार यहाँ से दिखाई देती है उधर, और सगदिना वाला इलाका भी यहाँ से दिखाई देता है। और ये ग्राम पंचायत सीम की मलसार, GuruKSB YouTube channel की ओर से आपको दिखाया जा रहा है उत्तराखंड की इस समय क्या क्या खेतों में है गेहूं की फसल लहलाते हुए हैप्पी चिल्ड्रन लाइब्रेरी की टॉप जो कि मलसार में है और ये ग्राम पंचायत सिल्टुना का दड़माणी गांव, यहाँ भी मटर की फसल लहलाते हुए राजकीय प्राथमिक विद्यालय दड़माणी के ठीक पास जहाँ पर देवी का मंदिर है वहाँ पर मुलाकात भी हुई कल तीन नए मित्रों से जो कि जुनून इन द हिल्स में काम करते हैं। और ये देवी मंदिर दड़माणी ग्राम का काफ़ी सुंदर दृश्य, ये मटर की फसल वाला और नीचे ग्राम पंचायत दड़माणी दयाल दा का मकान भी यहाँ से नजर आता है। काफ़ी सुंदर टॉप व्यू यहाँ से नजर आता है। एक ही चीज़ की किल्लत है तो वो है पानी की। और वहाँ पर हमारे अमर उजाला के पत्रकार बंधु श्री आनंद सिंह खाती जी भी पहुँचे हुए हैं। आजकल भवन निर्माण का कार्य प्रगति पर है। गाड़ी उन्होंने लगा रखी है खाओ खेत के पास पार्किंग पर ये, और नीचे इस वाली जो रोड है जो खाओ खेत से नीचे की जो रोड है यहाँ पर, इसके नीचे जाके वहाँ भवन निर्माण का कार्य प्रगति पर है, तो वहाँ तक गाड़ी वो लेने गए, लेकिन गाड़ी ऊपर पार्क करते हुए अपना भवन निर्माण के कार्य पर लगे हुए हैं। और यहाँ से जो दृश्य दिखता है बामटना, धौड़ा, जोग्याड़ी, श्री श्री घटेश्वर महादेव, ये ग्राम पंचायत सीम का तोक ढौन और उधर फलियाणी वाला टॉप भी यहाँ से नजर आता है। और लास्ट जजली टॉप तक यहाँ से दृश्य आपको देखने को मिलता है। और थोड़ी आगे चलने पर शानदार चाय बागान लगाया गया है जिसमें अभी तक काफ़ी मात्रा में चाय का उत्पादन किया जा चुका है और आगे भी किया जाता रहेगा। काफ़ी शानदार यहाँ पर चाय बागान में चाय की फसल देखने को मिली लहलाती हुई। ये कन्नू भाई शास्त्री का मैदान जिसमें चाय का पूरा बागान लगा हुआ है और काफ़ी मतलब हमारे लोग क्षेत्रीय में सबसे बढ़िया चाय अगर किसी बागान में हुई है तो वो शास्त्री बागान ग्राम पंचायत सिल्टुना में। वहाँ तक का दृश्य आपको देखने को मिलेगा। और शानदार चाय, बिल्कुल यहाँ की ताज़ा पहाड़ की चाय। इससे पहले हम आसाम की चाय, यहाँ की चाय पीते हुए आ रहे हैं, तो इस बार पीजिए ग्राम पंचायत सिल्टुना की ये शास्त्री बागान की चाय। और नीचे कर्नल साहब का कॉटेज जहाँ पर स्विमिंग पूल आदि सब कुछ की व्यवस्था बनाई गई है। काफ़ी शानदार कंस्ट्रक्शन यहाँ पर कार्य चल रहा है। ठीक ग्राम पंचायत सीम के तोक ढोन के ऊपर टॉप में और सामने ही दिख रहा है ग्राम पंचायत सिल्टुना का ही तोक बिलोना।
तो ये ही थी कुछ कल की झांकी। और यहाँ पर देख रहे हैं आप टॉप व्यू कर्नल साहब की कोठी का जो कॉटेज बन रही है। तो बने रहिए GuruKSB YouTube channel से। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।